नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको ये बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में किसी भी तरीके से सेना के किसी भी सीक्रेट को रिवील नहीं किया गया है, तो आप इस वीडियो को देख के इमोशनल मत होइएगा और ये मत सोचिएगा कि इसमें सेना के किसी सीक्रेट को रिवील किया गया है। अब आते हैं अपने आज के वीडियो के टॉपिक पे। तो आज के वीडियो के टॉपिक है दोस्तों कि क्या भारत अगर पाकिस्तान और चाइना से एक साथ जंग हो जाती है तो उस केस में क्या भारत के पास जो मिसाइल्स अवेलेबल हैं क्या वो पर्याप्त मात्रा में हैं। इस वीडियो को बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि यूट्यूब पे ऐसे बहुत सारे वीडियोस बन चुके थे ऑलरेडी आज से लगभग ढाई तीन महीने पहले चाइना की एक रिपोर्ट को बताते हुए, जिसमें कि ऐसा क्लेम किया गया था कि भारत के पास चौदह हज़ार यूनिट्स हैं brahmos मिसाइल के। तो ये एक बहुत बड़ा नंबर था। उस समय जितनी भी वीडियोस की बात की गई है उसमें ज़्यादातर वीडियोस में से मैंने देख लिया, किसी भी वीडियो में ऐसे कोई ऑथेंटिक लिंक को नहीं प्रोवाइड किया गया है जहां पे ये बताया गया हो कि ये जो रिपोर्ट है ये एक्चुअल में कहाँ पे आई है, कहाँ पे छपी है। बेसिकली वो रिपोर्ट चाइना की कही गई थी, लेकिन ऐसा कोई ऑथेंटिक डेटा मिला नहीं जहाँ से कोई कंफर्मेशन हो सके। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले brahmos की ही बात करेंगे कि क्या भारत के पास सच में चौदह हज़ार brahmos मौजूद हैं। तो इस जवाब को अगर आपको जानना है तो आपको शुरू से थोड़ा सा समझना पड़ेगा। जब brahmos की डील भारत में हो रही थी, जब शुरुआत हुई थी दो हज़ार पाँच से इसका प्रोडक्शन शुरू हुआ, तो उस समय भारत और रशिया के बीच में एक करार हुआ जिसके तहत ये डिसाइड किया गया कि भारत और रशिया मिलके जो brahmos बनाएंगे वो अगले दस साल में दो हज़ार क्वांटिटी बनाई जाएगी और दो हज़ार क्वांटिटी में से पचास परसेंट जो क्वांटिटी होगी वो एक्सपोर्ट के लिए रखी जाएगी। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि दो हज़ार पंद्रह तक ऐसा कोई भी एक्सपोर्ट brahmos का नहीं हुआ, तो उस केस में अगर दो हज़ार की दो हज़ार मिसाइल्स बन गई तो उसका एक ही ऑपरेटर हो सकता है, वो है इंडिया, क्योंकि रशियन अभी इसे यूज़ नहीं करता है। रशिया इसे क्यों नहीं यूज़ करता है, अगर आप उस पर वीडियो देखना चाहते हैं तो उस पर आपको लिंक आई बटन पे मिल जाएगा, इस वीडियो के बाद आप देख सकते हैं। अब आते हैं फिर अपने टॉपिक पे। तो इसका मतलब भारत के पास वो दो हज़ार brahmos तो हैं ही हैं जो कि दो हज़ार पंद्रह तक एरोस्पेस ने प्लान करके बनाया हुआ था। इसके बाद अब चौदह हज़ार और दो हज़ार में अभी भी बारह हज़ार का डिफरेंस बचा हुआ है। अब आ जाते हैं कि उसके बाद कितने brahmos बने। तो अगर आप उस जो फर्स्ट प्रोडक्शन लाइन थी जिसमें कि दो हज़ार brahmos को बनाया गया उसकी बात करते हैं तो उसकी पर ईयर मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी जो थी वो लगभग दो सौ brahmos पर ईयर की आई। इसके बाद brahmos की एक सेकेंड प्रोडक्शन लाइन को दो हज़ार अठारह में ओपन किया गया वडोदरा में। ये जो प्रोडक्शन लाइन है ये सेकंड थी, थर्ड प्रोडक्शन लाइन अभी तक नहीं बनी है, जबकि आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिलेंगे जहां ये बताया गया है कि brahmos की थर्ड प्रोडक्शन लाइन बन चुकी है, जबकि ऐसा नहीं है। थर्ड प्रोडक्शन लाइन बन जरूर रही है लेकिन वो अभी तक बन के कंप्लीट नहीं हुई है। तो अब यानी कि दो हज़ार अठारह में दूसरे प्रोडक्शन लाइन को स्थापित किया गया और अगर आप दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस तक का समय लेते हैं तो इस बीच में पाँच साल का समय हो गया। तो पहले प्रोडक्शन लाइन से अगर आपने उसकी कैपेसिटी बढ़ा भी दी तो दो सौ की जगह तीन सौ या चार सौ भी कर दी तो भी हालांकि ये मुश्किल है थोड़ा, क्योंकि सेम प्रोडक्शन लाइन में उसकी एक लिमिटेड कैपेसिटी होती है, बहुत ज़्यादा उसे नहीं एक्सपेंड किया जा सकता। लेकिन अगर हम 300 के हिसाब से भी लेते हैं तो भी पाँच साल में 1500 brahmos ही टोटल होते हैं। और सेकेंड प्रोडक्शन लाइन जो बना है वो 2018 में बना है, तो अभी तक अगर उसको तीन साल भी जोड़ लेते हैं तो दो तीन सौ अगर और वो brahmos बना सकता है पर ईयर, तो भी आप देखते हैं कि लगभग 2000 और brahmos बने होंगे। तो 2000 2015 तक बने थे और सारी कैपेसिटी बढ़ाने के बाद भी 2004 तक मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा तो 2000 और बने होंगे, तो टोटल हो गए 4000। लेकिन अगर आप ओवरऑल देखते हो जो brahmos का ऑर्डर है, तो रिसेंटली ही एक रिपोर्ट इंडिया टुडे की छपी थी जिसमें यह बताया गया था कि भारत ने अभी तक छत्तीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा के brahmos को ऑलरेडी इंडक्ट किया हुआ है। यानी कि जो भी भारत की नेवी या आर्मी मिलके यूज़ करती है उसमें आप देखोगे तो टोटल कॉस्ट आती है brahmos की छत्तीस हज़ार करोड़। इस छत्तीस हज़ार करोड़ को अगर आप पर यूनिट कॉस्ट से डिवाइड कर देते हो brahmos के, तो पर यूनिट brahmos की कॉस्ट एग्जैक्टली देखो कोई नहीं बता पाएगा आपको, लेकिन 20 से 25 करोड़ के बीच में कहीं होती है। हो सकता है इसके जो पुराने यूनिट्स थे वो और सस्ते हों, 10 से 15 करोड़ रुपए के भी हों, और जो करंट के यूनिट्स हैं वो ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। क्यों महंगे हो चुके हैं वो मैं अभी आपको बताऊंगा। तो अगर आप यहाँ पे छत्तीस हज़ार करोड़ का एवरेज भी निकालते हो, 15 करोड़ या 20 करोड़ या 25 करोड़, तो भी जो टोटल नंबर होता है वो 1200 से 2000 brahmos के बीच में ही कहीं ना कहीं जाके रुकता है, जो कि एक्टिव हैं अभी डिप्लॉय होंगे ये सारे, यानी कि इन्हें हमारी सेनाएं यूज करती हैं। इसके अलावा brahmos एरोस्पेस जो है वो इंडिया और रशिया का एक जॉइंट वेंचर है, तो ये भी थोड़ा सा अज्यूम करना टफ हो जाता है कि इतने सारे brahmos को कोई कंपनी क्यों बना के रखेगी जब किसी ने उसे खरीदा ना हो। तो कोई भी कंपनी कोई भी प्रोडक्ट तभी बनाएगी जब उसकी खरीदारी हो, और इंडियन आर्मी और इंडियन नेवी का मिला के जो मैंने आपको क्वांटिटी बताई वो लगभग 2000 आती है। लेकिन फिर भी अगर हम मान लेते हैं कि सच में बना होगा तो भी वो 14,000 की क्वांटिटी तो नहीं ही होगी। क्यों नहीं होगी 14,000 की क्वांटिटी? तो इसके कई रीज़न हैं। पहले मैंने आपको प्रोडक्शन की एक लिमिटेशन बताई कि प्रोडक्शन जो होता है उसमें असेंबली लाइन में कहीं ना कहीं एक लिमिटेड कैपेसिटी होती है, उसी हिसाब से आप हर साल उसे प्रोड्यूस कर सकते हो। इसके अलावा आप ये बताइए कि 2015 के बाद से भारत जो है वो brahmos के एक्सटेंडेड रेंज वर्जन पे काम करना भारत ने शुरू कर दिया था, जो हमारा 450 किलोमीटर वाला brahmos है, और इस समय वो brahmos पूरी तरीके से सक्सेसफुल हो चुका है और हमारी इंडियन नेवी ने इसमें इंटरेस्ट भी दिखाया है। और इंडियन नेवी ने 15 दिसंबर 2020 की रिपोर्ट में ये कहा था कि इंडियन नेवी को 18 brahmos का एक्सटेंडेड रेंज वाला वर्जन चाहिए और इस खरीदारी की टोटल कॉस्ट थी 1800 करोड़ रुपए की। अगर आप 1800 करोड़ को 38 से डिवाइड करते हो तो इसमें कॉस्ट आ जाती है पर यूनिट कॉस्ट 47 करोड़ रुपीस, यानी 47 करोड़ रुपए का एक brahmos ईआर वर्जन पड़ता है। तो इस अमाउंट से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि पुराना जो brahmos होगा उसकी कॉस्ट 15 से 20 करोड़ के आसपास तो ज़रूर ही होगी, 1-2 करोड़ रुपए नहीं होगी। तो यहाँ पे भी अगर आप देखते हैं तो जो brahmos का ईआर वर्जन है, अगर आपको 2015-16 में ये चीज़ पता है कि आपको 2-3 साल में 450 किलोमीटर वाला brahmos मिलेगा, तो फिर आप पुराने brahmos को क्यों खरीदोगे? तो यहाँ पे भी पुराना जो brahmos है, क्योंकि उसका जो रेंज है वो कम था, 290 किलोमीटर था, तो उस केस में भी इतना ज़्यादा स्टॉक रखना मुश्किल है। साथ ही साथ सिर्फ स्टॉक रखने की बात नहीं होती है, स्टॉक अगर आप किसी चीज़ का रखते हैं तो उसकी एक्सपायरी डेट होती है। आप मिसाइल्स यूज़ करिए ना करिए, लेकिन 15-20 साल बाद brahmos जैसी मिसाइलों में भी खराबी आना शुरू हो जाती है, उसके पार्ट्स खराब होने लगते हैं। तो इसीलिए समय समय पे आपने देखा होगा जो brahmos का टेस्ट किया जाता है या फिर उसे किसी प्रैक्टिस एक्सरसाइज वगैरह में यूज़ कर लिया जाता है, जो हमारे पुराने brahmos हो चुके होते हैं या कोई भी पुरानी चीज़ जो होती है। तो ये बेसिकली आपने देखा कि ओवरऑल ये सारी चीज़ें यही इंडिकेट करती हैं कि जो brahmos है वो भारत के पास कहीं ना कहीं है तो बहुत अच्छी क्वांटिटी में, मतलब जितनी नॉर्मल मिसाइलें हैं उनसे ज़्यादा की क्वांटिटी में है, लेकिन 14,000 एक बहुत बड़ा नंबर यहाँ पे आपको दिखता है। इसका प्रूफ देने के लिए मैं आपको जो 36,000 करोड़ रुपए की खरीदारी हुई है उसमें मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इंडियन आर्मी जो है वो brahmos के 3 रेजिमेंट्स को यूज़ करती है। एक रेजिमेंट में कम से कम 72 मिसाइल एक साथ आप ऑपरेट कर सकते हो, तो यानी कि 216 brahmos परमानेंट डिप्लॉय होते हैं कहीं ना कहीं इंडियन आर्मी की ओर से। उसी के तहत अगर आप इंडियन नेवी को देखते हो तो इंडियन नेवी भी लगभग 200 से 250 की क्वांटिटी में brahmos को परमानेंट डिप्लॉय करके रखती है अपने फ्रिगेट, कॉर्वेट या फिर अपने डिस्ट्रॉयर्स में। और अगर आप टोटल देख लेते हैं जो इंडियन नेवी की कैपेसिटी है, अगर आप उसको देखते हुए भी कहते हैं तो भी जो brahmos है उसकी क्वांटिटी सब में नहीं लगी है। 2005-6 के बाद से जो डिस्ट्रॉयर्स वगैरह बन रहे हैं उन सब में डिप्लॉय किया गया है brahmos को, और जो नए फ्यूचर में बनेंगे उन सब में भी डिप्लॉय किया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद जो एक्टिव क्वांटिटी मैंने बताया, जैसे कि 500 से 600 brahmos परमानेंट डिप्लॉय रहते हैं इंडियन नेवी और इंडियन आर्मी को मिला के। इसके अलावा जो बहुत सारे ऐसे brahmos होंगे, हो सकता है वो 500 हो, 1000 हो, 2000 हो, वो हम 100% नहीं कह सकते कितना है, ना ही हमें पता होना चाहिए। लेकिन बाकी स्टॉक भी बहुत सारी मिसाइल्स का होता होगा। लेकिन फिर मैं अगेन इंसिस्ट करता हूँ कि 14,000 बहुत मुश्किल है। पर ये जो सारी बातें आई, ये हवा बनी कैसे? तो ये हवा बनी दोस्तों तब जब 2016 में ऐसी न्यूज़ आई कि भारत जो है वो brahmos की 100 क्वांटिटी पर मंथ बना रहा है। यानी कि लोगों ने उम्मीद किया कि अब 1200 से 1400 क्वांटिटी जो है brahmos की वो भारत एक साथ बना सकता है एक साल में, और उसी में आपका सेकंड प्रोडक्शन लाइन भी हो गया। तो यहाँ पे क्वांटिटी हो गई 2000 से 2500 के बीच में पर ईयर। तो इस हिसाब से अगर आप देखते हैं तो 10,000 से 15,000 के बीच में हो सकता है। लेकिन ये न्यूज़ थी या अफवाह थी, ये चीज़ किसी ने भी आज तक क्लियर नहीं किया। ऑथेंटिक डेटा के थ्रू जो हो सकता था वो मैंने आपको बताया कि प्रोडक्शन लाइन की कैपेसिटी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो मैक्सिमम 4000 जो है brahmos वो अभी इंडिया के पास होगा, उसमें बहुत सारे स्टॉक में होंगे, बाकी आपके डिप्लॉय होते हैं। और लास्ट कुछ सालों से परचेजिंग भी नहीं हुई है और अब जो परचेजिंग होगी वो नए brahmos की होगी, उसका प्रोडक्शन अब फिर से किया जाएगा। वो पुराने समय में प्रोड्यूस नहीं हुआ था जो brahmos का ई आर वर्जन है। तो ये पूरी बात हो गई brahmos को लेके। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं तो क्या ये क्वांटिटी सफिशियंट है चाइना और पाकिस्तान को एक साथ टैकल करने के लिए? तो देखिए दोस्तों, brahmos जो है वो एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। तो क्या भारत के पास सिर्फ brahmos है? तो ऐसा नहीं है। आपको पता होगा इस समय एल ए सी पे निर्भय और brahmos दोनों ही मिसाइलें तैनात है, जो कि हमें पता है। इसके अलावा कितनी मिसाइलें कहाँ तैनात होंगी ये हमें आपको पता नहीं है, ना ही हमेशा पता होनी चाहिए। लेकिन भारत के पास brahmos जैसी ही और भी मिसाइलें हैं, जिसमें कि निर्भय मिसाइल है जिसकी रेंज 1000 किलोमीटर तक है और इसका ऑर्डर अभी कुछ दिनों पहले ही हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री की ओर से दिया गया था। जो 33,000 करोड़ रुपए का टोटल ऑर्डर था उसमें निर्भय मिसाइल का भी नाम शामिल था। साथ ही साथ भारत के पास shaurya मिसाइल भी मौजूद है। shaurya मिसाइल की रेंज 750 किलोमीटर तक है, निर्भय की रेंज 1000 किलोमीटर तक है, brahmos की रेंज 300 किलोमीटर तक है, जो ऑलरेडी अभी डिप्लॉयड है। 450 किलोमीटर वाला जो है वो अभी डिप्लॉय होना शुरू होगा। तो इन सब को मिला के अगर आप देखते हैं, अभी मैंने आपको बैलिस्टिक मिसाइल नहीं जुड़वाई है, बैलिस्टिक मिसाइल अगर हम जोड़ेंगे तो क्वांटिटी 10,000 से ऊपर निकल जाएगी। बहुत सारी भारत के पास मिसाइल्स हैं। तो इतनी मिसाइल्स के साथ क्या हम चाइना पाकिस्तान को एक साथ टैकल कर सकते हैं? तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कर सकते हैं। किसी भी दुश्मन को टैकल करने के लिए उनके एयर डिफेंस सिस्टम में जितनी मिसाइल्स होंगी आपको उनसे ज़्यादा मिसाइल्स रखनी है, तो आप उनके एयर डिफेंस सिस्टम को पूरी तरीके से ध्वस्त कर सकते हैं अपने मिसाइल्स के थ्रू, और बाद में आपके पास जो ज़्यादा क्वांटिटीज़ की मिसाइल्स होंगी उनके थ्रू आप अटैक भी कर सकते हैं। और यहाँ पे हमने सिर्फ एक प्लेन मिसाइल्स की बात की है, अभी हमने इसमें एयरफोर्स और उसकी इन्वेंट्री को जोड़ा ही नहीं है। तो एयरफोर्स जो हमारी है उसमें बहुत सारे बॉम्ब्स, मिसाइल, इतने सारे फाइटर जेट्स में लगे हुए हैं कि किसी भी तरीके से चाइना और पाकिस्तान अगर दोनों मिल के भी अटैक करते हैं तो भी भारत का स्टॉक इतना सफिशियंट है कि दोनों को आसानी से टैकल कर सके। और पाकिस्तान जैसे देश की अगर बात करते हैं तो उसमें भारत के पास जितनी मिसाइलें हैं उसका आधा भी खर्च नहीं करना पड़ेगा भारत को, उससे पहले ही पाकिस्तान सरेंडर कर जाएगा।
चाइना के केस में ऑब्वियस है कि चाइना एक बहुत बड़ी और ताकतवर कंट्री है, तो इस केस में भारत को ज़्यादा मिसाइल्स चाहिए होंगी और इसी के तहत भारत ने इतने सारे मिसाइल्स को बना के रखा हुआ है और इसके स्टॉक को और अच्छा किया जा रहा है। साथ ही साथ brahmos जो है उसका एक्सटेंडेड रेंज वर्जन बना है। 2021 में brahmos को 800 किलोमीटर तक के रेंज पे टेस्ट करने की बात की जा रही है, जो कि होपफुली हो भी जाना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप ओवरऑल देखते हैं तो यहाँ पे दो बातें आती हैं। क्या भारत के पास Sufficient Missiles हैं पाकिस्तान चाइना को टैकल करने के लिए? तो जी बिल्कुल सफिशिएंट हैं। उसमें अब हमें वो समय नहीं रह गया भारत का कि हमें पाकिस्तान से भी अगर युद्ध करना है तो उसके लिए भारत को अमेरिका, रशिया या इसराइल की मदद चाहिए होती थी। अब भारत खुद से कर सकता है, चाहे वो सैटेलाइट के मामले में हो या मिसाइल, गोला बारूद, इन सब के मामले में हो। दूसरी बात आती है कि क्या भारत के पास 14,000 brahmos हैं? तो मेरी एनालिसिस ये कहती है कि 14,000 brahmos भारत के पास नहीं है, लेकिन जितने हैं वो काफ़ी सफिशिएंट हैं। बाकी आपका क्या कहना है दोस्तों, क्या आपने भी ऐसा सुन रखा था पहले से? अगर सुन रखा था तो आपका डाउट इस वीडियो में क्लियर हुआ होगा। अभी की वीडियो के लिए इतना ही। मैं मनीष मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। आपके दिमाग में कोई और कमेंट, सुझाव, कोई क्वेश्चन हो, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। नमस्कार, जय हिंद।